हेलो एवरीवन, जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल में देखा, मैं आज जो है BSc nursing के बारे में बात करने वाला हूँ। आखिर BSc nursing होता क्या है, इस कोर्स की जो है एलिजिबिलिटी क्या है, इस कोर्स के बाद जो है कौन-कौन से स्कोप हैं, कितना सैलरी होता है, इंडिया में कितने स्कोप हैं, या फिर जो है जब हम लोग जो विदेश चले जाएंगे, फॉरेन कंट्री चले जाएंगे तो वहाँ पे क्या स्कोप होंगे। फिर वही हम लोग बात करते हैं सैलरी की। अगर हम लोग BSc nursing करते हैं तो फिर इंडिया में क्या सैलरी होती है, या फिर बाहर जाएंगे तो बाहर जाने के बाद फॉरेन कंट्री में उसकी क्या सैलरी होगी। और उसके बाद भी हम लोग ये देखेंगे कि जो है हमारा BSc nursing उसमें कौन-कौन से कोर्स होते हैं, किस लोगों को करना चाहिए और किस लोगों को नहीं करना चाहिए। तो सबसे पहला जो हम लोग टॉपिक शुरू करने वाले हैं वो यही हो जाता है BSc nursing full information A to Z. A to Z मतलब हम लोग शुरू से शुरुआत करेंगे और लास्ट तक जाएंगे, सारे चीज को हम लोग देखेंगे कि आखिर BSc nursing का क्या प्रोज है और क्या कॉन्स है। तो सबसे पहला स्लाइड में हम लोग चलते हैं और देखते हैं BSc nursing के बारे में। आखिर BSc nursing में क्या पढ़ाई होता है। जैसा कि हम लोग जानते हैं nursing में तीन तरह के कोर्स होते हैं। पहला होता है एएनएम, दूसरा होता है जीएनएम और तीसरा होता है BSc nursing. तो BSc nursing जो है nursing में सबसे हाईएस्ट में अंडर ग्रेजुएट कोर्स को रखा जाता है। तो BSc nursing करना किसको चाहिए? वैसे स्टूडेंट जो फिजिक्स केमिस्ट्री बायो से आए हुए हैं, या फिर वैसे स्टूडेंट जो नीट का एग्जाम दिए हैं और फिर उतने ज़्यादा मार्क्स नहीं लाए हैं कि उसे एमबीबीएस कोर्स मिले या फिर कोई जो है डॉक्टर्स वाले कोर्स मिले, चाहे वो बीएचएमएस हो गया, बीयूएमएस हो गया, अगर नहीं मिल रहा है तो अगर आप चाहें तो इस nursing प्रोफेशन को भी जो है बहुत अच्छे तरीके से प्रेफर कर सकते हो। क्योंकि जो है अगर आपका मन है मेडिकल लाइन में ही जाना और आपका मन है कि नहीं जो है हम जो है डिप्लोमा वाले कोर्स में नहीं जाएंगे या फिर जो है पैरामेडिकल वाले कोर्स की तरफ नहीं जाना चाहते हैं, तो ये जो है BSc nursing एक बहुत अच्छा कोर्स है जिसको आप लोग ले सकते हैं और एक बहुत अच्छे तरीके से जो है मेडिकल का पढ़ाई कर सकते हैं। क्योंकि इसके बाद जो है जो BSc nursing आप करेंगे इसके बाद बहुत सारे स्कोप है और बहुत सारे चीज करने को है। तो सबसे पहले हम लोग एक एक करके देखते हैं कि ये जो है BSc nursing क्या है। तो BSc nursing का बात किया जाए तो इसका जो फुल फॉर्म होता है वो होता है bachelor of science in nursing, means जो है जो nursing में जो है बैचलर कोर्स होता है। तो ये बैचलर कोर्स है। और दूसरी बात है कि अंडर ग्रेजुएट कोर्स है। अंडर ग्रेजुएट कोर्स मीन्स क्या होता है, जो हमारे ग्रेजुएशन के समय हो रहा होता है, और एक होता है ग्रेजुएशन के बाद जिसको कहते हैं हम लोग पीजी, पोस्ट ग्रेजुएट। तो जो BSc nursing है वो अंडर ग्रेजुएट कोर्स है और इसका ड्यूरेशन जो है चार साल का होता है, मींस फोर ईयर का ड्यूरेशन होता है इसका। और फोर ईयर में जो है एट सेमेस्टर होते हैं, वन ईयर में जो है टू सेमेस्टर्स होते हैं और फोर ईयर में जो है एट सेमेस्टर होते हैं। तो इस तरीके से जो है BSc nursing का जो है क्लास करवाया जाता है। नेक्स्ट स्लाइड में हम लोग बात करते हैं एलिजिबिलिटी का। तो एलिजिबिलिटी क्या होता है कि जो स्टूडेंट है जो एडमिशन लेना चाहता है या फिर BSc nursing का फॉर्म भरना चाहता है, उसका कौन-कौन से एलिजिबिलिटी होना चाहिए या फिर कौन-कौन से क्राइटेरिया होना चाहिए जो पूरा होने के बाद जो है आप फॉर्म भर सकते हैं या फिर जो है आप BSc nursing में एडमिशन करवा सकते हैं। तो जो फर्स्ट जो क्राइटेरिया है, जो फर्स्ट एलिजिबिलिटी है, वो है कि जितने भी स्टूडेंट है जो एडमिशन लेना चाहते हैं उसे ट्वेल्थ में जो है physics, chemistry and biology must होना अनिवार्य है।
अगर आपका जो है फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी नहीं है तो आप जो है BSc nursing में एडमिशन नहीं ले सकते हैं। दूसरी बात है कि क्या ट्वेल्थ के बाद देना है? तो नहीं, ट्वेल्थ के बाद तो आप दे ही सकते हैं, परंतु जो है अगर आप ट्वेल्थ अपियरिंग में हैं, मीन्स अगर आप ट्वेल्थ दे रहे हैं तो उसके साथ साथ जो है आप फॉर्म भर सकते हैं, फॉर्म के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तीसरी बात है कि ये लड़का भी भर सकता है और लड़की भी भर सकता है, बॉयज और गर्ल्स दोनों भर सकते हैं। बहुत कोई सोचते हैं कि जो nursing होते हैं वो सिर्फ गर्ल्स के लिए होते हैं, तो ऐसा कोई बात नहीं है। अब nursing जो है दोनों के लिए होते हैं, बॉयज के लिए भी और गर्ल्स के लिए भी। फिर बात होती है परसेंटेज कितना रिक्वायर्ड चाहिए एडमिशन लेने के लिए, तो मिनिमम जो यहाँ पे परसेंटेज दिया हुआ है ये है 45%। अगर आपका 45% पूर रहा है physics, chemistry, biology and English को मिला करके, तो आपका जो है एडमिशन हो जाएगा। पर यह डिपेंड करता है अलग-अलग कॉलेज में भी और अलग-अलग इंस्टीट्यूशन में भी कि वो कितना परसेंटेज को जो है अपना सीट देते हैं। मान लेते हो कोई प्राइवेट कॉलेज है तो वहां आपको जो है 45% से हो सकता है नीचे भी दे दे या फिर जो है उसके आगे जाकर के दे। बहुत सारे प्राइवेट कॉलेज होते हैं जिसका अपना अपना जो है परसेंटेज बना हुआ होता है कि हम इस परसेंटेज के विद्यार्थी को ही सीट देंगे, और कुछ कुछ ऐसे होते हैं जिसको जो है पैसा देने के बाद जो है वो दे दिया जाता है। पर अगर हम लोग बात करें गवर्नमेंट कॉलेज का, तो गवर्नमेंट कॉलेज में अगर एडमिशन लेने के लिए जो है आपको 45% मार्क्स होना चाहिए। नेक्स्ट बात करें अगर हम लोग एज लिमिट का, एज लिमिट क्या होना चाहिए, तो जो मिनिमम एज लिमिट है वो 17 ईयर होगा, जो 17 साल से कम का नहीं, 17 साल होना चाहिए। और जो सबसे हाईएस्ट होता, जो मैक्सिमम होगा वो हो जाएगा 35 ईयर। तो 17 ईयर से जो है 35 ईयर तक के स्टूडेंट जो है इसको फॉर्म फिल कर सकते हैं या फिर BSc nursing में एडमिशन ले सकते हैं। तो ये था हमारा एलिजिबिलिटी जो कि BSc nursing के लिए रिक्वायर्ड होती है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें तो popular entrance exam. Popular entrance exam का मतलब क्या हुआ कि वैसे कौन से एग्जाम्स हैं, कौन से पॉपुलर एग्जाम हैं जिसके माध्यम से जो है BSc nursing का सिलेक्शन होता है या फिर BSc nursing के स्टूडेंट को जो है एडमिशन लिया जाता है। तो यहाँ पे दो तरह के चीज आते हैं। फर्स्टली होता है प्राइवेट कॉलेज, सेकेंडली होता है गवर्नमेंट कॉलेज। तो प्राइवेट कॉलेज जो है अपना अपना एग्जाम लेती है, उसके माध्यम से जो है वो अपने स्टूडेंट का सिलेक्शन करती है, या फिर डायरेक्ट एडमिशन भी होता है कुछ कॉलेजेस में, अगर आप लोग फंड देते हैं तो वहां पर डायरेक्ट एडमिशन होगा। और कुछ जो है गवर्नमेंट के माध्यम से जो है कुछ एग्जाम लिए जाते हैं, उसमें भी दो तरह के होते हैं, एक स्टेट वाइज होते हैं, एक सेंट्रल वाइज होते हैं। तो सेंट्रल वाइज में जो है वो नेशनल लेवल पे कंडक्ट किया जाता है और जो स्टेट वाइज है वो स्टेट लेवल पे कंडक्ट किया जाता है। अगर हम लोग माने बिहार का, तो बिहार में जो है बीसीसी का एग्जाम होता है जिसके माध्यम से जो है BSc nursing में एडमिशन लिया जाता है। तो हम लोग कुछ पॉपुलर entrance exam का बात करें तो सबसे पहला जो entrance exam होता है वो होता है नीट। नीट को जो है national eligibility cum entrance test कहा जाता है। ये बहुत ही पॉपुलर एग्जाम है मेडिकल में सिलेक्शन होने के लिए।
इसमें जो है पहले BSc nursing के सीट नहीं होते थे, BSc nursing का जो है सिलेक्शन नहीं किया जाता था, परंतु आजकल जो है इसमें भी सीट जोड़ दिया गया है। तो अगर आप लोग जो है BSc nursing में एडमिशन लेना चाहते हैं तो आप लोग नीट के जरिए से भी जो है जा सकते हैं। नेक्स्ट जो entrance exam है वो है पिगमर। पिगमर nursing का एग्जाम होता है, इसको भी आप लोग दे सकते हैं, जो कि post graduate institute of medical education and research Chandigarh में है, तो यहाँ से भी फॉर्म निकलती है, बहुत ही पॉपुलर एग्जाम है ये भी। नेक्स्ट जो एग्जाम है वो है JIPMER. JIPMER nursing, JIPMER nursing एक बहुत पॉपुलर एग्जाम है, जो कि Jawaharlal institute of post graduate medical education and research जो कि पौंडीचेरी में है। ठीक है, तो पौंडीचेरी में इसका फॉर्म निकलता है, अगर आप लोग चाहे तो इसको भी भर सकते हैं। और सबसे जो फेमस जो entrance exam होती है वो है एम्स nursing का। एम्स nursing का जो है एग्जाम बहुत ज्यादा फेमस है, इसमें लोग जाना चाहते हैं और एग्जाम देकर के जो है इसमें अपना एडमिशन करवाना चाहते हैं, जो कि all India institute of medical science है, न्यू दिल्ली में है, वो सेंट्रल लेवल पे एग्जाम होती है। नेक्स्ट है इंडियन आर्मी nursing. जिस जिस लड़के को मन होता है या जिस लड़कियां को मन होता है कि हम लोग जो है nursing करने के बाद जो है वो आर्मी में जाए या फिर जो है उस लेवल तक जाए, जिसमें जो है directorate general of medical service Indian army के तरफ से जो है फॉर्म निकलता है, उसमें आप लोग भर के जो है एडमिशन ले सकते हैं। नेक्स्ट है जामिया हमदर्द nursing. जामिया हमदर्द यूनिवर्सिटी जो कि न्यू दिल्ली में है, यहाँ से भी BSc nursing का फॉर्म निकलता है। दूसरा है बीएचयू nursing. बीएचयू nursing भी बहुत फेमस है, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी, इसके तरफ से जो है BSc nursing का फॉर्म निकलता है। ये बहुत ही जो है पॉपुलर कॉलेजेज है, अगर आप इसमें चाहें तो एडमिशन लेना चाह सकते हैं। उसके बाद जो होता है एक है CMC Ludhiana BSc nursing. CMC में क्या है, क्रिश्चियन मेडिकल कॉलेज लुधियाना, इसका भी फॉर्म निकलता है, अगर आप लोग चाहें तो इसको भी प्रेफर कर सकते हैं। फिर आरयूएचएस nursing जो कि Rajasthan university of health science Jaipur में है, इसका भी फॉर्म निकलता है। फिर है केजीएमआईजे nursing जो कि है king George medical university Lucknow. तो इतने सारे जो है पॉपुलर entrance exam है, और भी बहुत सारे entrance exam निकलते हैं जिसके माध्यम से जो है आप लोग BSc nursing में जो है ले सकते हैं। लेकिन आप में से कुछ ऐसे भी होंगे जो entrance exam नहीं देना चाहते हैं, वो डायरेक्ट एडमिशन लेना चाहते हैं। तो ऐसे भी बहुत सारे कॉलेज हैं जो कि डायरेक्ट एडमिशन देते हैं, परंतु उसमें जाने से पहले जो है बहुत सारे क्राइटेरिया होता है, उस सारे को चेक कर लेना होता है। जैसे कि आईएनसी से वो सर्टिफाइड है या कि नहीं। आईएनसी होता है इंडियन nursing काउंसिल, अगर उसमें सर्टिफाइड है तभी उस कॉलेज में जाना चाहिए। और भी बहुत सारे क्राइटेरिया होते हैं, उस क्राइटेरिया पे जो है अगर होगा तो हम लोग एक पार्टिकुलर वीडियो बनाएंगे। ओके, नेक्स्ट जो टॉपिक है हम लोग का वो है career and job prospects in BSc nursing. तो जो BSc nursing अगर आप करते हैं तो आपको कौन-कौन से जॉब ऑफर होंगे या फिर आप किस-किस तरीके से जो है जॉब कर सकते हैं। तो कुछ लोगों को बहुत कम पता होता है, उसे लगता है कि BSc nursing है तो आप सिर्फ नर्स ही बनेंगे, ऐसा कोई जरूरी नहीं है। तो BSc nursing के बाद आप क्या-क्या कर सकते हैं, तो फर्स्ट जो होता है वो है डिप्टी nursing सुपरिटेंडेंट, आप जो है nursing सुपरिटेंडेंट बन सकते हैं। सेकेंड है टीचर ऑफ nursing, nursing को पढ़ाने के लिए जो टीचर होते हैं वो आप टीचर बन सकते हैं डायरेक्ट BSc nursing करने के बाद। आपको और ज्यादा कुछ नहीं करना है। अगर आप BSc nursing के बाद कुछ नहीं करना चाहते हैं तो आप इसके बाद भी जो टीचर की वैकेंसी निकलती है आप टीचर भर सकते हैं। नेक्स्ट है स्टाफ नर्स, आप स्टाफ नर्स बन सकते हैं। फोर्थ में है nursing सर्विस एडमिनिस्ट्रेटर, तो nursing service administrator भी बनेंगे। डायरेक्टर ऑफ nursing होता है, मिलिट्री नर्स में आप लोग जा सकते हैं, असिस्टेंट nursing सुपरिटेंडेंट बन सकते हैं, इंडस्ट्रियल नर्स, बहुत सारे इंडस्ट्री में जो है नर्स की जरूरत होती है, तो आप लोग इंडस्ट्रियल नर्स भी में भी जा सकते हैं। नेक्स्ट है nursing सुपरिटेंडेंट, nursing सुपरिटेंडेंट बन सकते हैं। फिर है community health nurse, आजकल सीएचओ बहुत ज्यादा फेमस हो गया है, community health officer, तो community health nurse भी बन सकते हैं, community health officer भी बन सकते हैं BSc nursing करने के बाद। बहुत सारे वैकेंसी निकल रहे हैं सीएचओ के, तो सीएचओ का भी जो है सैलरी बहुत ज्यादा है, लगभग बहुत सारे स्टेट में थर्टी है, थर्टी फाइव है, बिहार में देखा जाए तो फोर्टी फाइव जो है सैलरी मिल जाती है। फिर डिपार्टमेंट सुपरवाइजर आप बन सकते हैं, nursing सुपरवाइजर और वार्ड सिस्टर बन सकते हैं, होम केयर नर्स बनते हैं बहुत कोई, जो कि घर घर जा करके जो है वहां पे काम करना होता है, इसकी बहुत ज्यादा सैलरी होती है। फिर nursing असिस्टेंट बनता है, नर्स नर्सरी स्कूल में पढ़ाते हैं, या फिर नर्स एंड पेशेंट एडुकेटर बनता है, और जूनियर साइकेट्रिक नर्स होते हैं। तो इतने सारे जॉब हैं nursing करने के बाद, जो कि जो है BSc nursing करने के बाद आप जो है इस सब में जो है अप्लाई कर सकते हैं, या फिर जो है डायरेक्ट आप प्राइवेट में भी काम कर सकते हैं। ओके, नेक्स्ट अगर हम लोग टॉपिक का बात करते हैं तो वो है सिलेबस। अगर हम लोग देखें कि BSc nursing में कितने सारे सिलेबस होते हैं, क्योंकि हमें देख लेना बहुत जरूरी होता है कि अगर हम लोग BSc nursing में एडमिशन ले रहे हैं तो हमें क्या-क्या चीज पढ़ने होंगे या फिर क्या-क्या चीज जो है फ्यूचर में आने वाले हैं। तो अगर हम लोग सिलेबस की बात करें तो जो फर्स्ट ईयर है उसमें आपको जो है फिजियोलॉजी मिल जाएगा, एनाटॉमी मिल जाएगा, psychology, nursing foundation, microbiology, nutrition, biochemistry, English and introduction of computer, इतने सारे सब्जेक्ट जो है फर्स्ट ईयर में पढ़ना होता है। सेकेंड ईयर का बात करें तो मेडिकल सर्जिकल nursing जो कि इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है sociology, community health nursing first and pharmacology, pathology, genetics, इतने सारे सब्जेक्ट जो है हमें सेकेंड ईयर में पढ़ने होते हैं। और थर्ड ईयर का बात करें तो child health nursing, mental health nursing, nursing research and statistics and medical surgical nursing, ये लगभग चार सब्जेक्ट हैं और बहुत बड़े-बड़े सब्जेक्ट हैं। इन चारों को जो है थर्ड ईयर में खत्म करना होता है। फोर्थ ईयर का बात करें तो मिडवाइफरी एंड ऑब्स्टेट्रिकल nursing है, सेकेंड में community health nursing to है एंड थर्ड में जो है management of nursing service and education, ये तीन सब्जेक्ट होते हैं और इन सभी को जो है कंप्लीट करना होता है। तो first year, second year, third year, fourth year अगर आप पूरा कंप्लीट करते हैं तो आप जो है एक जाकर के जो है सर्टिफाइड nursing ऑफिसर बन जाएंगे या फिर नर्स बन जाएंगे। ओके, ऐसे भी BSc nursing करने के बाद जो है आपको एनआर लग जाता है नाम के आगे, जैसे डॉक्टर को डीआर लगता है उसी तरह nursing करने के बाद आपके आगे जो है एनआर लग जाता है। बहुत बार जो है यहाँ पे कहा गया था कि जो है जो BSc nursing कर रहे हैं उसको जो है जूनियर डॉक्टर का जो है पद दे दिया जाए, जूनियर डॉक्टर के नाम से जाना जाए। तो हो सकता है फ्यूचर में ऐसा हो कि जो है BSc nursing करने वाले को जो है जूनियर डॉक्टर कहा जाएगा, या फिर ऐसे भी चीज होंगे जिससे जो है आप उसके बाद एक कोर्स करके जो है आप एमबीबीएस में डायरेक्ट एडमिशन ले सकते हैं। ओके, तो नेक्स्ट अगर हम लोग टॉपिक का बात करें तो BSc nursing में जॉब्स तो है, तो उसकी सैलरी क्या है।
तो देखो इसमें डिपेंड करता है कि व्हाट्स देयर सैलरी, किस जगह पे आप काम करते हैं और कहाँ पे काम करते हैं, किस लेवल पे काम करते हैं। अगर आप लोग फ्रेशर्स हैं तो फ्रेशर्स को उतना ज्यादा सैलरी नहीं होती है, आप कुछ नहीं जानते, आप डायरेक्ट जो है हॉस्पिटल में गए हैं तो सिंपल सी बात है, फिर भी आपको जो है पंद्रह से बीस हजार तक आपको मिलेंगे। शुरुआत का मंथली का बात कर रहे हैं। परंतु अगर हम लोग बात करें नॉर्मल सैलरी का कि कितना ज्यादा मिल जाएगा, तो अगर आप नर्स हैं तो ईयरली हम लोग एवरेज का बात कर रहे हैं, ये नहीं बोल रहे हैं कि इतना ही मिलेगा, एवरेज इतना देखा जाए तो इतना मिलता है। नर्स को जो है two lakh forty two thousand हो रहा है, नर्स सुपरवाइजर को four lakh thirty four thousand, ये सब ईयरली है, मीन्स एक ईयर में इतना सारे मिलते हैं। nursing एडुकेटर को three lakh ninety thousand, psychologist अगर है तो सिक्स लाख एट्टी थाउजेंड। तो BSc nursing करने के बाद बहुत सारे साइकोलॉजिस्ट भी बनते हैं, या फिर जो उसमें डिप्लोमा होता है, डिप्लोमा करना होता है, ठीक है। मैनेजर में जो है सेवन लाख फिफ्टी थाउजेंड होते हैं, nursing ट्यूटर को फाइव लाख होते हैं, इंटेंसिव केयर नर्स को six lakh fifty thousand, ward nurse and infection control nurse को five lakh, junior psychiatric nurse को three lakh fifty thousand, nurse and patient educator को फोर लाख। ये जो है इंडियन सिनेरियो में है, ओके, इंडियन सिनेरियो के हिसाब से जो है इतने सारे सैलरी होते हैं। अगर हम लोग बात करें जब हम लोग फॉरेन जाएंगे तो फॉरेन जाएंगे तो फॉरेन में क्या सैलरी होगी, क्योंकि बहुत सारे स्टेट में जो है उतना फॉरेन कल्चर नहीं है। बट अगर हम लोग जो है साउथ में चले जाएं तो साउथ में बहुत ज्यादा कल्चर है फॉरेन जाने का। वो यहाँ पे BSc nursing करते हैं और एक और एग्जाम होता है, उस एग्जाम को क्वालिफाई करके जो है डायरेक्ट फॉरेन चले जाते हैं और वहाँ पे अच्छा पैसा कमाते हैं। तो अगर हम लोग फॉरेन का बात करें तो यूएसए अगर जाओगे तो ट्वेंटी यूएसडी जो है पर आवर के हिसाब से मिलता है, इंडिया से बिल्कुल उल्टा, ट्वेंटी यूएसडी जो पर आवर मिलता है। अगर यूके का बात करें तो ट्वेंटी थ्री थाउजेंड पाउंड जो है पर मंथ मिलता है, वो भी सिक्स आवर्स काम करना होता है, इंडिया से बहुत कम काम करना होता है। कनाडा का बात करें तो thirty four point three seven per hour के हिसाब से मिलता है। जर्मनी में जो है twenty nine thousand four hundred thirty euro per month मिलता है। अगर आप लोग जो है इसे इंडियन करेंसी में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो गूगल पे जाइए और लिखिए इंडियन करेंसी टू यूरो, और वहां पे जो है आप यूरो पे डाल दीजिएगा तो इंडियन करेंसी आ जाएगा, और इंडियन करेंसी में डाल दीजिएगा तो वो यूरो में आ जाएगा। उसी तरह अगर हम लोग ऑस्ट्रेलिया का बात करें तो थर्टी थ्री पॉइंट इलेवन एओडी जो है पर आवर्स के हिसाब से मिलता है। मतलब जितना घंटे आप काम करेंगे उतना ज्यादा पैसा मिलता है। मेरे भी कुछ दोस्त हैं जो कि BSc nursing में गए थे, तो अभी उसका सैलरी जो है I think three lakh fifty thousand के लगभग से मंथली मिल रहा है। ओके, तो ये था हमारा BSc nursing का सैलरी जो कि अब्रोड जाने के बाद क्या होता है। और भी बहुत सारे कंट्री हैं, जैसे दुबई जाते हैं बहुत सारे लोग, तो दुबई में भी बहुत हाई सैलरी है। तो ये सब जो है होती है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें कि Courses After BSc. Nursing, तो बहुत का सोच होता है कि हम लोग BSc nursing करके रुकेंगे नहीं, BSc nursing के बाद भी आगे पढ़ना है।
तो ऐसे कौन कौन से कोर्स हैं जो आप BSc Nursing के बाद कर सकते हैं? तो ऐसे बहुत सारे कोर्स हैं जिसको आप BSc Nursing के बाद कर सकते हैं। अगर हम फर्स्टली बात करें तो अगर आप मास्टर कोर्स करना चाहते हैं BSc Nursing के बाद, मीन्स एमएससी करना चाहते हैं, तो आप एमएससी इन nursing कर सकते हैं और मास्टर इन पब्लिक हेल्थ, ये भी एक कोर्स है, ये आप कर सकते हैं। इसके बाद जो है आप असिस्टेंट प्रोफेसर बन जाएंगे और एक्सपीरियंस के बाद जो है आप एसोसिएट और प्रोफेसर भी बन सकते हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करें डिप्लोमा कोर्सेज के BSc Nursing के बाद जो होती है, तो आप diploma in critical care nursing में कर सकते हैं, diploma cardiovascular and thoracic nursing में कर सकते हैं, या फिर डिप्लोमा इन nursing एडमिनिस्ट्रेशन में कर सकते हैं। तो ये सारे डिप्लोमा कोर्स है। इस सब करने के बाद जो है आप पार्टिकुलरली जो है एक फील्ड में जो है स्पेशलिस्ट हो जाते हैं कि वहां पे जाके आप काम कर सकते हैं। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं PG courses after BSc nursing. तो BSc Nursing करने के बाद कौन-कौन से पीजी कोर्स हैं जिसको हम लोग कर सकते हैं, तो वह है PG diploma in neonatal nursing, neonatal nursing में जो है पीजी कर सकते हैं। दूसरा है PG diploma in mental health nursing, mental health nursing में भी जो हम लोग पीजी कर सकते हैं। थर्ड है PG diploma in emergency nursing, PG diploma in management, PG diploma in paediatrics critical care nursing. तो इतने सारे पीजी कोर्सेस होते हैं जो कि आप BSc Nursing करने के बाद जो है कर सकते हैं। ओके, तो ये था हमारा courses after BSc nursing. BSc nursing के बाद कौन-कौन से कोर्सेस आपको मिलेंगे, आपके पास ऑप्शन रहेंगे करने के। तो यहाँ तक जो है हमने सारे सवालों का जवाब दिया जो कि एक स्टार्टिंग स्टूडेंट को चाहिए BSc Nursing में अगर वो एडमिशन लेना चाहते हैं तो। इसके बाद भी अगर आपको कोई क्वेश्चन रह जाती है या फिर आपके दिमाग में कोई क्वेश्चन है, जैसे कि किसी भी पार्टिकुलर एग्जाम का कट ऑफ क्या है या फिर कुछ और चीजें हैं, तो उससे जो है आप कमेंट करें, मैं वहां पे उसका जवाब दूंगा। अगर होगा तो उस पर जो है पार्टिकुलर वीडियो भी बना कर डाल दूंगा। ओके, तो यहाँ तक जो है आप देखें। इसके बाद नेक्स्ट जो आएगा उसमें भी बताया जाएगा कि और भी BSc Nursing के बारे में क्या होता है क्या नहीं होता है। और आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इसी तरीके का वीडियो जो है हम लोग डालते रहते हैं। और जो है वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें चैनल को, शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ। Thank you.